Hi guys, ये Devang Maheshwari this side. Vedanta एक स्टॉक जो कि अराउंड 50% तक करेक्ट हो गया है ऑल टाइम हाई से। मेटल में काफी फेवरेट स्टॉक और काफी कंट्रोवर्शियल स्टॉक भी वेदांता रहा है। काफी सारी न्यूज कुछ ना कुछ वेदांता रिलेटेड आती रहती है। इन सब के बीच क्या हमें vedanta stock खरीदना चाहिए, या अगर आप ऑलरेडी होल्ड करते हो तो आगे आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो वेदांता लिमिटेड से, ये समझेंगे हम इस वीडियो में। करेंगे हम डिटेल्ड ट्रेंड एनालिसिस, साथ में हम कुछ की फंडामेंटल पॉइंट्स इस सेक्टर रिलेटेड और इस कंपनी रिलेटेड भी समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स पे। वेदांता लिमिटेड कंपनी की मार्केट कैप की हम बात करें तो 86,220 करोड़ का मार्केट कैप है। कंपनी का पी मल्टीपल देखिए तो 4.5। अब काफी लोगों को ये जो मल्टीपल है लो और सिंगल डिजिट काफी चीप लगता है कि यार सिर्फ चार के वैल्यूएशन पे हमको मिल रही है कंपनी, पर होल्ड करो, आप वीडियो पूरा देखिए, आपको समझ आएगा कि क्यों ये कम वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। हमेशा ये जरूरी नहीं होता कि कोई चीज अगर बहुत लो पी मल्टीपल पे है तो वो एक चीप कंपनी है। बात करें कंपनी की, जो debt equity ratio less than one है, आरओसीई और आरओई काफी अच्छे दिखते हैं 32.3% और 29.8% की। चलिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे आते हैं, वो है ग्रोथ रेट। क्या रही है कंपनी की ओवरऑल ग्रोथ रेट्स। बात करते हैं हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे। 2011 में अगर हम देखें तो कंपनी की ओवरऑल सेल्स थी 10,000 करोड़ के आसपास की, जो हम 2022 में देखें तो 1,32,000 करोड़, यानी कि सेल्स की बात करें तो ऑलमोस्ट 11 से 12 गुना हो गई है ओवरऑल सेल्स। तो काफी अच्छी ग्रोथ है टॉप लाइन में। अब आते हैं कुछ और पॉइंट्स पे, जैसे कि ऑपरेटिंग मार्जिन परसेंटेज। अगर आप देखेंगे तो उसका ऑपरेटिंग मार्जिन परसेंटेज जो 51% हुआ करता था वो अभी 34% है। तो ये काफी डिप हो गया है ओवर द पीरियड। प्रॉफिट कितना कमाया कंपनी ने नेट, उस पर बात करते हैं। तो अगर आप नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 10,000 करोड़ की सेल्स पे 4,220 करोड़ का प्रॉफिट है, और 2022 में देखें तो अराउंड 18,000 करोड़ का ये प्रॉफिट है, यानी कि जो प्रॉफिट है वो भी ऑलमोस्ट फोर, फोर पॉइंट टू टाइम्स हो गया है। तो प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा दिखता है, सेल्स ग्रोथ भी अच्छा दिखता है, बट यहाँ पर एक स्टार है, वो एक छोटा सा स्टार होता है ना कंडीशन सप्लाई का, वैसा वाला। देखिए यहाँ पे जो पॉइंट नोट करना है वो आपको, वो है ईपीएस। ईपीएस का मतलब होता है अर्निंग पर शेयर, यानी कि नेट प्रॉफिट को अगर हम नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड करते हैं तो हमको ये मिलता है। इसका मतलब कि एक शेयर के बदले में कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो ये जो 48 था ईपीएस मार्च 2011 में, ये अभी 50 पर है, यानी कि अगर हम देखें तो पर शेयर प्रॉफिट कंपनी ने कुछ भी ग्रो नहीं करा है। अब ये क्या बात हुई, नेट प्रॉफिट 4,200 करोड़ से 18,000 करोड़, बट फिर भी ईपीएस लगभग उतना ही है, कोई ग्रोथ नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि कंपनी बार-बार न्यू फंड्स इशू करती रहती है।
कंपनी अपनी शेयर कैपिटल बढ़ा रही है बार बार हर कुछ सालों में, जिसके कारण न्यू शेयर्स इश्यू होते हैं और कंपनी का ईपीएस कम होते जाता है। तो प्रॉफिट तो 4.2 टाइम्स हो गया, बट नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ने के कारण पर शेयर प्रॉफिट है उसमें कुछ ग्रोथ नहीं है। बताता हूं कैसे। देखिए आप, ये शेयर कैपिटल 87 करोड़ की थी, ओके, एंड ये अभी 372 करोड़ की हो गई है। हर तीन साल में कंपनी फंड रेज कर लेती है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे 11, 12, 13, 14 में कंपनी ने बहुत फंड रेज करे। आप देखेंगे 87 से ऑलमोस्ट 3 टाइम्स, 3.5 टाइम्स कंपनी ने शेयर रेज करे। फिर तीन साल निकले, फिर कंपनी ने शेयर रेज करे, फिर तीन साल निकले, फिर छोटा मोटा कुछ शेयर रेज करा और लगभग फिर उतना ही चला आ रहा है। तो इसीलिए ये प्रॉफिट ग्रोथ जो आपको दिख रही है टेन ईयर कंपाउंड है 22%, ये एक्चुअली प्रॉफिट तो ग्रो हुआ बट पर शेयर कोई ग्रोथ नहीं हुआ। और इसी कारण आपको दिखेगा कि पर शेयर स्टॉक प्राइस में भी कुछ ग्रोथ नहीं हुआ। तो स्टॉक प्राइस CAGR 10 years का कितना दिख रहा है आपको? सिर्फ और सिर्फ 2%, यानी कि मान लीजिए दस, यानी कि ये समझ लीजिए 10 साल में स्टॉक में कुछ रिटर्न नहीं आया। हाँ, इसके बीच अगर आपको कुछ डिविडेंड्स मिले तो जरूर मिले होंगे। और करते हम वेदांता का चार्ट ओपन, तो ये है वेदांता का मंथली चार्ट। अगर आपको दिख रहा है तो ये पिछले 10 साल है। यहाँ पे कंपनी अराउंड 420 रुपीस की थी, अभी देखे 225 रुपीस की है। ओवरऑल अगर हम 2010 के टॉप से देखें तो अभी भी माइनस फिफ्टी परसेंट है, थोड़ा नीचे आ जाते हैं। और अगर हम कहीं इधर से देखते हैं 2009 से तो कुछ भी रिटर्न कंपनी में नहीं मिले। अब कुछ लोग बोल सकते हैं कि यार बोनस मिला होगा, स्प्लिट मिला होगा। देखिए जो चार्ट आप देख रहे हैं इसमें पुराने सारे प्राइसेस भी बोनस स्प्लिट एडजस्टेड हो जाते हैं। तो जो चार्ट है वो सारे एक्शन, जो भी प्राइस आपको दिख रहा है वो सब कॉर्पोरेट एक्शन एडजस्टेड है। तो 10 साल में कुछ भी ग्रोथ ईपीएस में नहीं हुआ और वैसे ही कुछ हमने स्टॉक में भी देखा कि यहाँ भी कुछ भी ग्रोथ नहीं हुआ। अब देखिए यहाँ पे आपको मेटल सेक्टर पे भी थोड़ा फोकस रखना होगा। देखिए क्या है कि कोई भी स्टॉक को अगर आप खरीद रहे हैं तो उसका सेक्टर समझना बहुत जरूरी होता है। अगर आपका सेक्टर में ही प्रॉब्लम है तो अच्छे चांसेस है कि आपके वो स्टॉक आपको पैसा कमा के नहीं देगा। तो वेदांता में आपको क्या करना चाहिए, देखिए 10 साल के चार्ट देखिए, स्टॉक प्राइस बार बार घूम के एक ही जगह आ जाता है। अब ये आपको कंपनी में इनकंसिस्टेंसी जो है वो इनकंसिस्टेंसी बता रहा है कि जो प्रॉफिट्स होते हैं वो कंसिस्टेंट नहीं होते। दो साल बहुत अच्छे हो जाएंगे, दो साल फिर बेकार हो जाएंगे, नेट नेट घूम फिर के कंपनी वहां ही पहुंच जाती है और वही कुछ इसमें हमको दिख रहा है। तो ये स्टॉक प्राइस कुछ ऐसा ही घूमते रहता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। एंड फिर से अगर हम देखें तो ये जो 2010 का टॉप है, इस टॉप से ही स्टॉक को रेजिस्टेंस मिला। देखिए इधर स्टॉक ने एक अच्छी रैली दी, एक अच्छी रैली के देने के बाद इन्हीं पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में रेजिस्टेंस आया और स्टॉक 50% तक डाउन हो गया। तो अब क्या करना चाहिए स्टॉक में वो बात करते हैं। तो अगर सबसे पहले अगर आप एक लॉन्ग टर्म के लिए वेदांता को खरीदना चाहते हैं तो ये अच्छा डिसीजन नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ में कुछ कंसिस्टेंसी नहीं मिलती है। ओवरऑल मेटल सेक्टर की अगर हम बात करें तो हम निफ्टी मेटल का चार्ट देखते हैं।
अब निफ्टी मेटल का चार्ट दिख रहा है, ये भी कुछ इसी तरीके से आपको 2012 से 10 से दिख रहा है, कुछ भी ऐसा खास ग्रोथ नहीं है यहाँ। थोड़ा बहुत रिटर्न कुछ कुछ कंपनीज ने भी रिसेंटली दिया है, काफी पॉपुलर भी हो गई थी metal companies, but most of the metal companies ने 50 टू 60 परसेंट तक का ओवरऑल करेक्शन दे दिया है। तो अगर आपको ये स्टॉक फिर भी खरीदना है कि नहीं, आपको ऐसा लगता है कि यार स्टॉक में आगे बहुत अच्छा पोटेंशियल है, या आपका ऐसा बिलीफ है कि मेटल सेक्टर में कुछ बहुत अच्छा हो सकता है, तो उसके लिए मैं आपको लेवल जरूर बता देता हूँ। तो जो लास्ट अच्छा सपोर्ट है अभी इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए वो है 170 180 जोन में, जहां पे एक अच्छा सपोर्ट है। जैसे कि आप देखेंगे बहुत बार रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिला, इधर से इधर से, तो अभी एक अच्छा सपोर्ट जोन है। अगर यहाँ पे स्टॉक मिलता है तो डेफिनेटली अगर आप लॉन्ग टर्म में बुलिश है कंपनी पर, आप उसके फंडामेंटल से बहुत ज्यादा बुलिश है, तो आप स्टॉक को 170 180 के बीच में अक्यूमुलेट कर सकते हैं। पर्टिकुलरली अगर आप मेरा ओपिनियन चाहते हैं तो मैं बहुत ज्यादा फंडामेंटल्स पे बुलिश नहीं हूँ, और मेटल्स और जितने भी साइक्लिकल्स होते हैं, जैसे कि मेटल हो गया, शुगर हो गया, इस टाइप के फर्टिलाइजर्स हो गए, इन टाइप की कंपनीज में आपको ट्रेंड्स को ज्यादा वेट देना चाहिए, क्योंकि स्टॉक बहुत तेजी से करेक्ट होते हैं। जैसे आप देखो यहाँ पे स्टॉक को बढ़ने में जनवरी से बढ़ना चालू हुआ, मार्च तक, अप्रैल तक बढ़ा, ठीक है, जनवरी 21 से अराउंड 12 महीने 13 महीने लगा है बढ़ने में, और गिरने में देखिए आप 2 महीने में गिर के वापस वहीं आ गया। तो अगर आपने स्टॉक खरीदा तो आपका मल्टीबैगर भी हो गया था ये एक पर्टिकुलर टाइम पे 135%, अभी देखेंगे तो 15% 16% का रिटर्न ही बचा। तो ये चीज आपको ये सिखाती है कि मेटल, शुगर, इन सब में आप ट्रेंड्स पे ज्यादा वेट दीजिए, टेक्निकल्स पे ज्यादा वेट दीजिए, क्योंकि फंडामेंटल जब तक रिजल्ट बेकार आएंगे या जब तक फंडामेंटल बेकार न्यूज आएगी, स्टॉक 40-50% तक गिर जाते हैं और प्रॉफिट कुछ बचता नहीं है, सिर्फ कहानियां बचती है। तो आपको वहां पे थोड़ा केयरफुल रहना है। और अगर आपको स्टॉक कुछ मिड टर्म के लिए लेना है, स्विंग के लिए लेना है, तो देखिए जब भी आप कोई स्टॉक स्विंग के लिए ले रहे हैं या मिड टर्म के लिए ले रहे हैं तो आपको इस पे फोकस रखना चाहिए कि स्टॉक अप ट्रेंड में है नहीं। अगर आप अभी देखें तो स्टॉक सारे की मूविंग एवरेजेस जो है उनसे नीचे है, एक पुल बैक जरूर आ सकता है इस की मूविंग एवरेज तक, बट डाउन ट्रेंड में स्टॉक को खरीदना इतना अच्छा नहीं होता है, क्योंकि आपके पास हमेशा चॉइसेस अवेलेबल होती है। 2000 स्टॉक से काफी स्टॉक्स होंगे जो अप ट्रेंड में, तो आप साइमल्टेनियसली पैसा उधर लगा सकते हैं। इस तरीके से आपको डिसीजन लेना है। तो जरूरी नहीं है कि हम वेदांता से ही पैसे कमाएं, अगर आप कोई भी स्टॉक्स में पैसे कमाते हैं तो आखिरी में वो आपका प्रॉफिट ही होता है। तो आपको फोकस रखना है उन चीजों पर। तो ये है वेदांता लिमिटेड का एनालिसिस, लॉन्ग टर्म में क्या करना चाहिए, ट्रेंड फॉलोइंग के लिए क्या करना चाहिए। अगर आपका एनालिसिस अच्छा लगा, ये नॉलेज अच्छा लगा है, तो एक्सक्लूसिव वेबिनार है सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई को on how to become a successful trend follower. पिछले वेबिनार काफी लोगों का छूट गया था, इसलिए ऑन रिक्वेस्ट वापस से ये वेबिनार हो रहा है, तो आप इस वेबिनार को ज्वाइन कर सकते हैं और हम समझेंगे की स्टेप्स ऑफ ट्रेंड फॉलोइंग क्या होते हैं। वेबिनार को ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। मिलता हूं आपसे वेबिनार में। Thank you for watching. CA Devang Maheshwari.